Hey everyone, welcome back to study point. तो आज हम करने वाले हैं हिस्ट्री की यूनिट फर्स्ट का पार्ट बी। तो यहाँ पे हम कर रहे हैं BA 2nd semester history और इसमें जो आपकी यूनिट फर्स्ट थी Early Turk and Khiljis, तो इसमें मैं एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ जिसमें हमने डिस्कस किया था कुतुबुद्दीन ऐबक और इल्तुतमिश के बारे में। अब नेक्स्ट हम पढ़ेंगे इल्तुतमिश की पुत्री रजिया सुल्तान, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। रजिया सुल्तान से लेके बलबन तक का जो टाइम पीरियड है उसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट इवेंट्स होते हैं उन सभी को हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। और नेक्स्ट जो इस यूनिट में आपका पार्ट बचता है वो है Khilji वंश, उसको हम कवर करेंगे नेक्स्ट पार्ट में, ठीक है। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं, इंग्लिश और पॉलिटी की मैं सारी वीडियोस ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ। अगर आपने वो नहीं देखी है तो चैनल पे प्लेलिस्ट क्रिएटेड है, वहाँ से आप देख सकते हैं, या टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके वहाँ पे भी आपको लिंक मिल जाएंगे, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं रजिया सुल्तान, जो कि इल्तुतमिश की पुत्री हैं। बारह सौ छत्तीस ईस्वी से लेकर बारह सौ चालीस ईस्वी तक इन्होंने भारत पर राज किया है और काफ़ी कम इनका टाइम पीरियड रहा। उसके रीजंस ये थे कि अभी तक जो आपने देखा, मतलब एंशिएंट हिस्ट्री और मिडिवल हिस्ट्री में अगर आपने अभी तक पढ़ा है तो आपने पढ़ा होगा कि लोग एक रूलर के तौर पे, मतलब एक पुरुष को देखना पसंद करते हैं, एक महिला को अपनी शासका के रूप में वो देखना नहीं चाहते हैं। तो जब इल्तुतमिश के बाद इल्तुतमिश के जो काफ़ी सारे मतलब पुत्र थे, उत्तराधिकारी थे, वो अयोग्य थे, जिस वजह से वो चाहते थे कि उनकी पुत्री ही राज करें, लेकिन उनकी मृत्यु के बाद उनकी पुत्री को बहुत सारी मुसीबतों का सामना करना पड़ता है और एक षड्यंत्र के अ, मतलब तहत उनकी हत्या भी कर दी जाती है, जिस वजह से उनका टाइम पीरियड काफ़ी छोटा है। देखिए, रजिया सुल्तान बारह सौ छत्तीस से बारह सौ चालीस ईस्वी तक रजिया सुल्तान भारत की पहली महिला शासिका थी। अब इनका जो जन्म है वो बारह सौ पाँच ईस्वी में हुआ है। उन्होंने देश पर बारह सौ छत्तीस से बारह सौ चालीस तक शासन किया और एक वो साहसी सुल्तान थी। दिल्ली के सिंहासन पर नियंत्रण और हस्तक्षेप करने वाली पहली मुस्लिम महिला थी। दिल्ली का शासन अपने पिता से इन्हें उत्तराधिकार में मिला था और बारह सौ छत्तीस तक ये दिल्ली के सुल्तान, अ, सल्तनत पर बनी रहती, मतलब खुद को इन्होंने सुल्तान की उपाधि दी है। और इनका जो उपनाम है वो है रजिया सुल्तान, भारत की प्रथम महिला शासक, शमशुद्दीन इल्तुतमिश की पुत्री। अब देखिए, रजिया सुल्तान की बात करें तो बहुत ही बुद्धिमानी, अ, मतलब बुद्धिमान, अ, महिला थी ये, श्रेष्ठ प्रशासक और अपने पिता की तरह ही एक बहादुर योद्धा भी थी। पुरुषों की तरह सुसज्जित होकर खुले दरबार में बैठती थी, एक प्रभावशाली शासिका थी और एक शासक के सभी गुण इनके अंदर थे। बचपन और किशोर अवस्था में गृहिणी समूह की महिलाओं से इनका कोई संपर्क नहीं था, इसलिए वो मुस्लिम समुदाय की स्त्रियों की तरह मूल व्यवहार नहीं सीख पाई। वास्तव में सुल्तान बनने से पूर्व अपने पिता के प्रशासक के नियमों की तरफ इनका बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन था और एक सुल्तान की भांति रजिया ने अंग रखा और राजमुकुट पहना।
और एक हाथी पर सवार होकर के वो स्वयं भी युद्ध में भाग लेती थी और रीति रिवाजों के विपरीत वो अपने चेहरे को खुला रखती थी। जैसे इनके शासनकाल में लोग अपने चेहरे को ढककर रखते हैं, मतलब मेनली जो महिलाएँ हैं वो अपने चेहरे को खुला नहीं रखती हैं, लेकिन उन्होंने अपने चेहरे को खुला रखा और पुरुषों वाला पहनावा ही उन्होंने अपनाया। तो अपने प्रशासन में तीन वर्षों तक के लिए इतिहास के पन्नों में इनका कार्य जो है वो सुरक्षित हो जाता है। और दिल्ली में रजिया सुल्तान का मकबरा भी उन्हीं स्थलों में से एक स्थल पर है जहाँ की, जहाँ पर कि दिल्ली सल्तनत के बाकी रूलर्स का है। अब देख लेते हैं पिता की मृत्यु के बाद रजिया को किस तरह की मुसीबतों का सामना करना पड़ा। इल्तुतमिश के बच्चों में से एक रुकनुद्दीन फिरोज राजखां भी थे और वो लगभग सात महीनों से दिल्ली की देखरेख कर रहे थे, लेकिन 1236 में रजिया सुल्तान ने दिल्ली के निवासियों की मदद से अपने भाई को पूर्णतः पराजित किया और शासिका बन गई। उस समय जब रजिया सुल्तान ने सिंहासन संभाला, सारी परिस्थितियाँ पहले की तरह हो गईं। राज्य के वजीर निज़ाम अल मुल्क जुनैदी ने वफादारी करने से इनकार किया और उसने कई अन्य लोगों के साथ मिलकर सुल्तान रजिया के खिलाफ कुछ समय के लिए युद्ध की घोषणा कर दी। अब देख लेते हैं हम रजिया सुल्तान के इस छोटे से टाइम पीरियड में क्या-क्या कार्य उन्होंने किए। तो एक समझदार शासिका होते हुए रजिया सुल्तान ने अपने प्रांत में विधि और पूर्ण शांति स्थापित की, जिसमें प्रत्येक व्यक्ति उसके द्वारा स्थापित किए गए नियम विनियम का पालन करता था। उसने राष्ट्र के आधार पर विस्तार करने का प्रयास किया और लगभग लेन देन विनिमय को बढ़ावा दिया, गलियों का निर्माण किया, कुएं बनवाए इत्यादि। मतलब काफ़ी सारे उन्होंने ऐसे कार्य किए जिससे कि उनके राज्य में तरक्की रहे। इसके अलावा उन्होंने खोज कार्य के लिए विद्यालय, संस्थान, स्थलों का निर्माण भी कराया, पुस्तकालय भी खुलवाए, शोधकर्ताओं के लिए कुरान और मोहम्मद की नीतियों पर भी कार्य करवाया और हिंदुओं ने विज्ञान, विचार, अंतरिक्ष विज्ञान और रचना में वांछित योगदान भी दिया, जिसे विद्यालयों और कॉलेजों में ध्यान केंद्रित किया गया था। यहाँ तक कि शिल्पकारिता और संस्कृति के क्षेत्र में भी योगदान दिया और विद्वानों, चित्रकारों, शिल्पकारों का भी इन्होंने समर्थन किया। अब हम देख लेते हैं रजिया के पतन के कारण। तो रजिया का जमालुद्दीन याकूत के प्रति एक तरफा प्रेम को ही इनके पतन का कारण माना गया है। उसके अंत का कारण असंतोषजनक प्रेम था। जमालुद्दीन याकूत जो कि एक अफ्रीकन सिद्दी गुलाम था, एक विशेष व्यक्ति बन गया जो उसके लिए एक पड़ोसी देश का निवासी था और यह अनुमान भी लगाया जाता है कि वह उसका जीवन साथी रहा होगा। और अपनी कीर्ति की रक्षा के लिए रजिया सुल्तान ने समझदारी पूर्वक भटिंडा के प्रशासनिक प्रमुख अल्तुनिया से विवाह करने का निश्चय किया और अपने साथी के साथ वो दिल्ली की तरफ चल दी। लेकिन 13 अक्टूबर 1240 ईस्वी को बहराम में पराजित हुई और अगले ही दिन उन दोनों का कत्ल कर दिया जाता है, मतलब उनका और उनके पति का कत्ल कर दिया जाता है यहाँ पर एक षड्यंत्र के तहत, मतलब डाकू के एक हमले में इनकी मृत्यु हो जाती है।
उसके बाद नसरुद्दीन महमूद, जो कि 1240 से बारह सौ पैंसठ ईस्वी तक दिल्ली की गद्दी पर बैठे। तो 40 तुर्की अमीरों का जो दल था, इस समय बहुत ज़्यादा शक्तिशाली वो हो चुका था और जो चाहते थे मतलब जिसको वो चाहते थे गद्दी से उतार देते थे, जिसको वो चाहते थे गद्दी पर बिठा देते थे। तो बारह ईस्वी में इसी दल ने इल्तुतमिश के पौत्र नसरुद्दीन महमूद को सुल्तान बनाया और महमूद ने एक अमीर जिसका नाम बलबन था, उसको अपना नायक बनाया। बलबन ने धीरे धीरे अपनी स्थिति को मज़बूत किया और एक शक्तिशाली सरदार बनकर के वो दिल्ली की गद्दी पर बैठ जाता है। और बारह सौ पैंसठ में नसरुद्दीन महमूद के बाद फिर दिल्ली की गद्दी पर आ जाता है बलबन। तो बारह सौ पैंसठ से लेकर बारह सौ सतासी तक बलबन ने दिल्ली की गद्दी पर राज किया। तो बलबन भी जो है एक योग्य और अनुभवी व्यक्ति है मतलब शासक है। उसने अपने शासनकाल में कई महत्वपूर्ण कार्य किए, जैसे दिल्ली को सुरक्षित कराना, आसपास के जंगलों को कटवाना, साफ करके वहाँ पे पुलिस चौकियाँ बनवाना और तो इस तरीके से बलबन ने दिल्ली की साफ़ सफाई करा करके उसको एक अच्छे और सुरक्षित क्षेत्र में परिवर्तित किया। और दिल्ली के आसपास रहने वाले मेवातियों के विद्रोह को भी इन्होंने रोका और रोकने में किस तरीके से इन्होंने मतलब क्या नीतियों का इस्तेमाल किया वो आगे देखते हैं। तो बलबन ने कानूनों को कठोरता से लागू किया और उसने कहा कि राजा के पद को प्रतिष्ठित होना चाहिए, क्योंकि राजा जो होता है वो धरती पर ईश्वर का प्रतिनिधित्व होता है। बलबन का मानना था कि राजा को ईश्वर से शक्तियाँ मिली हुई होती हैं, इसलिए उसके कार्यों की सार्वजनिक जाँच नहीं की जा सकती है। इससे उसकी निरंकुशता सुरक्षित थी, इसलिए वह दरबार में अत्यंत गंभीर मुद्रा में बैठता था। वह ना तो कभी मजाक करता था और ना ही कभी हंसता था। उसने दरबार में निर्धारित ढंग से वस्त्र पहनकर आना शुरू किया और हमेशा एक मतलब आ, कह सकते हैं हँसी मजाक के मूड में ना रह करके बहुत एक सीरियस और हम कह सकते हैं कि वो कैरेक्टर के अंदर रहता था हमेशा। और हमेशा ही वो कठोर नियमों का पालन करता था और सुदृढ़ व्यवस्था उसने बना के रखी अपने राज्य में। पूरे राज्य में उन्होंने गुप्तचर फैला रखे थे जिससे कि शासन के अंदर मतलब उनके पूरे राज्य के अंदर होने वाली सारी चीज़ों की एक खबर उनको समय पर मिलती रहे। तो बलबन की प्रमुख विशेषता थी कि उसने सदैव न्याय को सुल्तान का प्रमुख कार्य समझा। उसने शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए सेना पर भी ध्यान दिया और सैनिकों को संतुष्ट रखने के लिए उसने उनका वेतन समय पर दिया। उन्हें सक्रिय रखने के लिए निरंतर अभ्यास पर भी उन्होंने बल दिया। ठीक है, अब देखिए यहीं तक था जो हमारा तुर्क वंश था वो यहाँ पे ख़त्म होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे Khilji वंश को, ठीक है। तो बलबन की नीतियों को आपको अच्छे से पढ़ना है और Raziasultan और कुतुबुद्दीन ऐबक ये तीनों आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और उसके अलावा ये लेक्चर या किसी और भी लेक्चर की पीडीएफ अगर आप चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके।